हे चैम्प्स, मेरा नाम है Lakshay Verma और आज हम autobiography पढ़ेंगे जिसका नाम है Amar Jiban (1876)। इस autobiography को Rassundari Devi जी ने लिखा है। बेसिकली ये autobiography Rassundari Devi जी के ऊपर है। रसुंदरी जी पैदा हुई 1810 को और उनकी डेथ हुई 1899 को। उनको उनकी मदर और रिलेटिव्स ने रेज किया। जब वो 12 साल की थी तभी उनकी शादी हो गई थी सीतानाथ सिकदार नाम के एक आदमी से, जो कि एक लैंडलॉर्ड है। उनको पढ़ने और लिखने का बहुत शौक था और उन्होंने सीक्रेटली लिखना और पढ़ना सीखा। Amar Jiban का दूसरा नाम था my life और यह दो पार्ट्स में पब्लिश हुआ था। पहला पार्ट 1876 को पब्लिश हुआ था और दूसरा पार्ट 1906 को पब्लिश हुआ था। तो चलिए बिना आपका टाइम वेस्ट करे इस autobiography को इजी लैंग्वेज में समझते हैं। शुरुआत होती है Rassundari Devi जी की शादी की तैयारी चल रही है। देवी बताती है अपनी फीलिंग्स के बारे में जो कि शादी का सुनकर आई। देवी अपने आंसुओं को रोक कर बैठी थी। Wedding music, instrument, red wedding sari, guest पर फोकस कर कर। वेडिंग रिचुअल्स खत्म होने के बाद माताजी देवी को फेयरवेल देती है और कहती है कि गॉड तुम्हारे साथ है। इसे देवी की मिजरेबल और होपलेस सिचुएशन का पता चलता है। देवी बताती है कि वो अपने हस्बैंड के घर जो कि रामदिया गांव में है वहाँ बोट से पहुंची थी। देवी अभी भी अफ्रेड है और उन्हें एलोन फील हो रहा है स्ट्रेंजर्स के बीच। देवी अपने आप को एक केज में बर्ड और पकड़ी हुई फिश की तरह कंपेयर करती है। देवी को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स की बहुत याद आ रही है। देवी याद कर रही है अपनी जर्नी को। वो बताती है कि जब वो 12 साल की थी तब उन्होंने काफ़ी स्ट्रगल किया काम करने में, क्योंकि उनकी शादी होने वाली थी। जब वो 14 साल की थी तब उनको बुक रीड करना बहुत पसंद था। जब वो 18 साल की हो गई तब उन्होंने एक बच्चे को जन्म दिया। लोग मानते थे कि औरतों को पढ़ना एक अजीब चीज़ है। देवी बताती है अपना एक इंसिडेंट, जब वो घर के कामों में बहुत बिजी थी तब उन्होंने 2 दिन तक लगातार खाना नहीं खाया था। देवी ये भी कहती है कि उनको उनकी माँ से भी मिलने को मना किया, क्योंकि देवी के इन-लॉज को लगता था कि देवी अगर यहाँ नहीं होगी तो घर का काम कौन करेगा।
देवी डिस्क्राइब करती है अपने इमोशंस और एक्सपीरियंसेस को टाइम से। टाइम के साथ देवी की पढ़ने की डिज़ायर और भी स्ट्रांग हो गई थी, लेकिन देवी को पता था कि अगर वो पढ़ेगी तो काफ़ी शेम और क्रिटिसिज्म झेलना पड़ेगा, इसलिए उन्होंने सारी होप्स को अबैंडन कर दिया। लेकिन एक रात उनको सपना आया कि वो सेक्रेड टेक्स्ट पढ़ रही है। देवी ने काफ़ी रिस्क लेकर लिखने और पढ़ने को सीखने का टास्क लिया, लेकिन सीक्रेसी में। Rassundari Devi कंक्लूड करती हैं कि क्रिटिसिज्म का डर उनको लिखने और पढ़ने से रोक रहा था और वो याद करती हैं उस ह्यूमिलिएशन को जो कि वो एक्सपीरियंस कर रही हैं। देवी कहती हैं कि ये सब इसलिए झेलना पड़ रहा है क्योंकि वो एक औरत है।